अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि किस तरीके से MOTOR TROLLEY को ऑपरेट किया जाता है। तो इसमें हम लोग क्या देखने वाले हैं कि MOTOR TROLLEY क्या है, इसमें कौन-कौन सी जो है अथॉरिटी इस्तेमाल होती है और किस तरीके से इसका ऑपरेशन किया जाता है बिटवीन टू स्टेशन। इसके बारे में डिटेल में हम देखते हैं one by one. MOTOR TROLLEY, MOTOR TROLLEY एक सेल्फ प्रोपेल्ड व्हीकल होता है जिसको चार आदमी मिलकर उठाकर ट्रैक पे रख सकते हैं या ट्रैक से उठाकर नीचे रख सकते हैं। ये MOTOR TROLLEY का सिंपल पर्पज ये है कि जब भी हम ट्रैक का इंस्पेक्शन करते हैं या सिग्नल का इंस्पेक्शन करते हैं तो उस समय ये बहुत ही हैंडी साबित होता है और बहुत आसानी से हम रुक रुक कर जो है ट्रैक का और सिग्नल का इंस्पेक्शन कर सकते हैं। MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन एक जो है सेफ ऑपरेशन होना चाहिए जिससे कि कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट ना हो जाए। MOTOR TROLLEY की जो वर्किंग है वो पूरा का पूरा वर्किंग जो है जीएनएसआर के 15.25 में दिया हुआ है। MOTOR TROLLEY OPERATION के दौरान जो है कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी होते हैं, जैसे कि MOTOR TROLLEY जो है हमेशा ब्लॉक प्रोटेक्शन सिस्टम में ही ऑपरेट होता है। MOTOR TROLLEY में एटलीस्ट चार आदमी होने चाहिए जो कि उसको ईजिली जो है ऑफ ट्रैक और ऑन ट्रैक कर सके। साथ ही साथ फ्लैग, फ्लैगमैन भी होना चाहिए। MOTOR TROLLEY पे सारे इक्विपमेंट होना चाहिए ताकि जो है ज़रूरत पड़ने पे उन इक्विपमेंट का इस्तेमाल हो सके। MOTOR TROLLEY को हमेशा एक पुश सिस्टम में चलाना चाहिए, कभी भी इसको पुल सिस्टम में नहीं चलाया जाता है। और MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन जो है सर्टिफाइड कॉम्पिटेंट इंचार्ज ही करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि MOTOR TROLLEY का सेफ ऑपरेशन कैसे किया जा सकता है। तो जीएनएसआर के 15.25 में MOTOR TROLLEY OPERATION से संबंधित डिटेल जानकारी दी गई है। सभी स्टेशन मास्टर को और स्टेशन सुपरिटेंडेंट को ये निर्देशित किया जाता है कि आप जो है जीएनएसआर के 15.25 को पूरी तरीके से कंठस्थ कर लें और उसको समझ लें। कोई डाउट होता है तो आप उसको पूछ लें और क्लियर कर लें, तभी जो है MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन जो है आप करें। अब हम बात करते हैं कि MOTOR TROLLEY के ऑपरेशन में दो तरीके से इसका ऑपरेशन किया जाता है। एक होता है फॉलोइंग ट्रेन सिस्टम और दूसरा होता है विदाउट फॉलोइंग ट्रेन सिस्टम। तो जो फॉलोइंग ट्रेन सिस्टम होता है उसका मतलब ये होता है कि अगर एक ब्लॉक सेक्शन में कोई ट्रेन जो है जा रही हो और उसी के पीछे जो है कोई MOTOR TROLLEY हमें भेजना हो तो इसको कहा जाता है following train system. Without following train system वो होती है जिसमें कि एक ब्लॉक सेक्शन में एक MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन हो रहा हो, उसको कहा जाता है without following train system. Without following train system में जब हम MOTOR TROLLEY को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के लिए भेजना होता है तो ऐसे में जो स्टेशन भेज रहा है वो अगले स्टेशन से प्रॉपर लाइन क्लियर लेता है।
उस लाइन क्लियर के लिए जीएनएसआर में एक फॉर्मेट दी गई है, जिसमें कि आपको पूरा मैसेज लिखते हुए एक प्राइवेट नंबर एक्सचेंज करना है। उसके बाद जो स्टेशन MOTOR TROLLEY को डिस्पैच करने वाला है वो अपने यहाँ टीएसआर में पूरी तरीके से उसका एंट्री करेगा और साथ ही साथ एक प्राधिकार इशू करेगा जो कि MOTOR TROLLEY ऑपरेट कर रहा है। उस प्राधिकार को कहा जाता है MOTOR TROLLEY अथॉरिटी। कुछ इस तरीके का एक बुकलेट होता है जिसमें जो एंट्री जो है दिया होता है, उस एंट्री को भरते हुए इसको इशू किया जाता है। और स्टेशन मास्टर जब इस फोलियो को भर देते हैं, उसके बाद जो MOTOR TROLLEY इंचार्ज होता है उसको हैंडओवर करते हैं और उसका रिसीविंग लेते हैं। वो MOTOR TROLLEY इंचार्ज जो है उसको लेते हुए सिग्नल को ऑन कंडीशन में पास करता है और जैसे ही वो ब्लॉक सेक्शन क्लियर करके अगले स्टेशन पे पहुंचता है तो वहां पे ये प्राधिकार जो है ले जाकर स्टेशन मास्टर को दे दिया जाता है। स्टेशन मास्टर उस प्राधिकार को देखते हुए अपने यहाँ के टीएसआर में उसको एंट्री करते हैं। एंट्री करने के बाद जो है टी चौदह सौ दस जो रजिस्टर होता है में जो है पूरा एंट्री करते हैं। ये MOTOR TROLLEY सेफली जो है आ चुकी है पूरी तरीके से। उसके बाद जो है लाइन को क्लोज करते हैं। MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन जो है फॉलोइंग ट्रेन सिस्टम में कैसे करते हैं, तो जब हम MOTOR TROLLEY का ऑपरेशन फॉलोइंग ट्रेन सिस्टम में करते हैं तो उसके लिए जो ट्रेन हम डिस्पैच किए हैं और उस जिसके पीछे हमें और MOTOR TROLLEY चलाना है, तो इसके लिए इस तरीके से नियम है कि जब आप ट्रेन के लिए लाइन क्लियर ले चुके होते हैं और उस ट्रेन को डिस्पैच कर चुके होते हैं, उसके बाद जब आप MOTOR TROLLEY को डिस्पैच करते हैं तो आप एक प्राइवेट नंबर एक्सचेंज करते हुए मैसेजेस को एक्सचेंज करते हैं और उसके बाद अपने टीएसआर में उसकी एंट्री करते हैं। और फिर जो है आप जो है टी पंद्रह सौ पच्चीस करके एक अथॉरिटी होता है, जो एक बुकलेट है इस तरीके का, उसमें आप पूरा भरते हैं और भरने के बाद जो है जो MOTOR TROLLEY के इंचार्ज होते हैं उनको आप देते हैं और उनका रिसीविंग आप लेते हैं। अगर उस ट्रॉली के पीछे आपको और भी ट्रॉली चलानी है तो उसके लिए भी अलग-अलग आप प्राइवेट नंबर एक्सचेंज करते हैं और उस मैसेजेस को भी एक्सचेंज करने के बाद आप उसकी टीएसआर में एंट्री करते हैं हर एक ट्रॉली के लिए और उसके बाद हर एक ट्रॉली के लिए अलग-अलग टी पंद्रह सौ पच्चीस फोलियो आप इशू करते हैं और इशू करके उसको जो है MOTOR TROLLEY इंचार्ज को देते हैं। MOTOR TROLLEY इंचार्ज उसको ले जाकर अगले स्टेशन पे अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचते ही उसको स्टेशन मास्टर को हैंडओवर करते हैं। स्टेशन मास्टर उसको जो है प्रॉपर तरीके से टीएसआर में एंट्री करते हैं और टी चौदह से दस जो रजिस्टर है, दस जो रजिस्टर है, जो, अ, फाइनल अराइवल ऑफ ट्रेन का जो रजिस्टर होता है, उसमें उसका एंट्री करते हैं। और साथ ही साथ जो लास्ट वाली MOTOR TROLLEY पहुंचा है उसको जो है प्रीवियस स्टेशन को इन्फॉर्म भी किया जाता है कि आपकी लास्ट वाली MOTOR TROLLEY जो है पहुंच गई है और इसको प्राइवेट नंबर एक्सचेंज करते हुए किया जाता है।